हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज मैं आप लोगों के लिए किस टॉपिक पे चर्चा करने वाला हूं, जैसे आप लोगों ने देख लिया होगा ऊपर थंबनेल में फोटो में क्या लगा था, तो आप वीडियो को स्किप मत करिएगा, देखिएगा, पूरा देखिएगा, तभी आपको ये चीज़ें पूरी अच्छे से समझ में आएगी। ठीक है, सारी चीज़ें डिटेल में बताऊंगा कि हाई स्कूल इंटर लेवल तक railway में हो गया या ishro में हो गया या D R D O में हो गया या किसी भी डिपार्टमेंट में जो वैकेंसी निकलती है वो किस किस पोस्ट के लिए Apply कर सकते हैं। तो देखिए, सबसे बड़ी बात है आप लोगों को एक चीज़ समझिएगा, जैसे आपने सिंपल हाई स्कूल किया, सिंपल इंटर किया, ठीक है, तो आपको कंपटीशन भी बहुत करना पड़ जाता है, कंपटीशन बहुत करना पड़ जाता है। अभी इसका रीज़न ही बताएंगे कंपटीशन क्यों करना पड़ जाता है। प्लस कंपटीशन बहुत करना पड़ जाता है और आप ग्रुप डी लेवल से ज़्यादा या ग्रुप बी लेवल से ज़्यादा, सी लेवल से ज़्यादा आप किसी और चीज़ में Apply नहीं कर सकते, किसी टेक्निकल चीज़ों में। जैसे कि आप समझिएगा एग्जाम्पल से, जैसे किसी ने I T I किया हुआ है या डिप्लोमा किया हुआ है या बीटेक किया हुआ है, आप डिप्लोमा तक ले लीजिए कि उसने टेक्निकल डिग्री लिया हुआ है। तो अगर railway में वैकेंसी निकलती है तो अगर इसे सिंपल से निकलती है, जैसे कि ग्रुप डी लेवल या एन टी पी सी तक निकली है, तो इसमें आपका जो I T I भी किया, डिप्लोमा किया, वो भी Apply कर सकता है, ठीक है। और जिसने सिंपल से हाई स्कूल इंटर किया वो भी Apply कर सकता है। तो कंपटीशन कितना हो गया आप सोचिए, हाई स्कूल और इंटर वालों के लिए कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो गया, क्योंकि इसमें टेक्निकल वाले भी डाले, जिसने डिप्लोमा किया है, पॉलिटेक्निक किया है, जिसने I T I किया है वो भी प्लस Apply कर रहा है, और जिसने सिंपल हाई स्कूल इंटर किया वो भी Apply कर रहा है। तो कंपटीशन आपका बहुत ज़्यादा हो गया। और इसी में अगर कोई निकलता है, जैसे सिर्फ मान्यता दे देता है कि I T I वाले Apply कर सकते हैं, ठीक है, या डिप्लोमा वाले Apply कर सकते हैं, तो अगर I T I और डिप्लोमा वाले के लिए वैकेंसी कोई टेक्नीशियन की निकालता है तो उसमें जो सिंपल से हाई स्कूल किए हैं, जो इंटर किए हैं, वो Apply नहीं कर सकते, तो उनका तो कंपटीशन इससे कम हो गया। अगर वो अच्छे से थोड़ा बहुत भी अपने ब्रांच से रिलेटेड टेक्निकल चीज़ें पढ़ लेते हैं तो उनका आसानी से वो एग्जाम क्रैक हो सकता है। और टेक्निकल से आप railway हो गया, D R D O हो गया या D F C C I L हो गया, ishro हो गया, उसमें निकलती है तो आप जा सकते हैं। जैसे कि अभी मान के चलिए वर्तमान में एक एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे D F C C I L में वैकेंसी निकली हुई है railway की तरफ से, ठीक है, उसमें निकली है जूनियर एग्जीक्यूटिव की और सिग्नल एंड टेलीकॉम एग्जीक्यूटिव की, ठीक है, executive signal and telecom communication की वैकेंसी निकली है railway की। उसमें जैसे कि बोला गया है कि I T I होने चाहिए आपके पास और आपके पास डिप्लोमा होना चाहिए या बीटेक होना चाहिए। तो देखिए, अब उसमें I T I और डिप्लोमा वाले ही Apply कर सकते हैं, जिन्होंने सिंपल से हाई स्कूल इंटर किया वो उसमें तो Apply कर नहीं सकते, तो उसमें तो कंपटीशन कम हो गया। और वो टेक्निकल से चीज़ें से चीज़ों से आपका जो पढ़ाई किए हुए हैं वो आसानी से अगर तैयारी कर लेते हैं तो उनका उस टेक्निकल से जो जूनियर इंजीनियर की पोस्ट निकली हुई है, एग्जीक्यूटिव सिग्नल एंड टेलीकम्युनिकेशन की वैकेंसी निकली हुई है, आप लोग जाके देख लीजिएगा सरकारी रिजल्ट पे जो मैं बता रहा हूँ आपको मिल जाएगा, वहाँ पे D F C C I L करके है, वहाँ पे निकली हुई। देखिए I T I और डिप्लोमा और बीटेक वालों को मांगा गया है, ठीक है।
तो इस चीज़ों को आप ध्यान में रखिए। टेक्निकल वालों के लिए कंपटीशन कम हो जाता है, लेकिन जो नॉन टेक्निकल रहते हैं, जिन्होंने हाई स्कूल इंटर सिंपल से किया है, ठीक है, उनके लिए बहुत कंपटीशन हो जाता है। अभी वर्तमान का ही लेकर के चलिए, एन टी पी सी में क्या बीटेक वाले, क्या डिप्लोमा वाले, क्या I T I वाले नहीं अप्लाई किए, वो भी अप्लाई किए होंगे। लेकिन अगर I T I और डिप्लोमा से कोई वैकेंसी निकलती है तो उसमें ये सिंपल से जो हाई स्कूल इंटर किए ये लोग नहीं उसमें कर सकते हैं, तो उनके लिए चारों तरफ से कंपटीशन हाई हो जाता है। आपका चलिए जो टेक्निकल किए, जैसे डिप्लोमा बीटेक हो गया या पॉलिटेक्निक हो गया, जिन्होंने किया हुआ टेक्निकल, ठीक है, वो तो उनके लिए चांस है। देखिए उनके लिए कितने चांस है, उनके लिए प्राइवेट भी चांस है, अच्छे से प्राइवेट में भी जॉब कर सकते हैं, तैयारी भी कर सकते हैं प्राइवेट में जॉब करते हुए। अगर आपने सिंपल से हाई स्कूल इंटर या ग्रेजुएशन कर लिया तो आप टेक्निकल लाइन में नहीं जा सकते हैं, तो आपका सिर्फ जो निकलता है। अगर देखिए आप सिंपल से किए हुए हैं तो आपके लिए कंपटीशन इसलिए बढ़ जाता है क्योंकि जिन्होंने डिप्लोमा बीटेक किया हो वो तो आपके भी जो रिलेटेड वैकेंसी निकलती है वो भी अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन जो डिप्लोमा पॉलिटेक्निक बीटेक वालों की निकलती है वो आप जो सिंपल से किए आप उसमें नहीं अप्लाई कर सकते हैं। ये आप लोगों के लिए बहुत वो हो जाता है कंपटीशन की तरफ से देखा जाए तो। तो आप लोगों का डाउट क्लियर हो गया होगा कि सबसे ज़्यादा अगर देखा जाए चांस जो रहता है जिन्होंने टेक्निकल, जिनके पास I T I हो या डिप्लोमा हो या कोई भी टेक्निकल डिग्री होती है, उनके लिए बहुत ही प्लस पॉइंट रहता है, उनको उतना कंपटीशन से लड़ना भी नहीं पड़ता है। और जो सिंपल से किए रहते हैं उनके लिए वैकेंसी तो निकलती है, लेकिन उनको जैसे कि ग्रुप डी के लिए अभी करोड़ों में फॉर्म पड़े हुए हैं, इसमें टेक्निकल वालों भी डाले, नॉन टेक्निकल वाले भी डाले हैं। अभी देखिए अगर ये टेक्निकल पे कोई वैकेंसी निकलती है, जैसे कि आर आर बी जे ई की निकल जाती है, या आप मान के चलिए अभी D R D O में निकलती है, I T I diploma लेते हैं, या आपका D F C C L में अभी वर्तमान में वैकेंसी निकली हुई है, तो उसमें तो सिर्फ टेक्निकल वाले ही जा सकते हैं, और जिन्होंने हाई स्कूल इंटर या ग्रेजुएशन सिंपल से किया है वो लोग अप्लाई नहीं कर सकते हैं। तो ये चीज़ आप मान के चलिएगा, टेक्निकल वालों के लिए ज़्यादा चांस रहता है, कंपटीशन भी कम रहता है। तो आप लोगों का डाउट जो है क्लियर हो गया होगा कि टेक्निकल वालों के लिए चाहे railway होगा, चाहे D R D O हो गया, चाहे ishro हो गया, चाहे D F C C L I L आपका होगा, D F C C I L हो गया, या आपका प्राइवेट जॉब भी होगा, इन लोगों की ज़्यादा अपॉर्चुनिटी मिलती है गवर्नमेंट में भी और आपका प्राइवेट में भी। तो आप लोग इस सारी डाउट को क्लियर कर लिए होंगे, उम्मीद करता हूँ सारी चीज़ों को अच्छे से समझ गए होंगे। अगर बात को समझ में आया तो आप लोग कमेंट में बताइएगा कि ये जानकारी आप लोगों को कैसी लगी, और प्लीज़ आप लोग वीडियो को और दोस्तों के साथ भी शेयर करिएगा ताकि उन लोग भी पता चले जो आपके छोटे भाई बहन हैं हाई स्कूल इंटर में, उनको भी पता चले कि हाँ टेक्निकल करना है या जो चीज़ करना है वो डिसाइड करेंगे। आप लोग उनके साथ ये वीडियो जरूर शेयर करिएगा। फिर मिलते हैं इसी तरह के नेक्स्ट जानकारी के साथ, तब तक के लिए दोस्तों आप लोगों का धन्यवाद। जय हिंद।